Hello everyone, welcome to Tech Sharmit. आज के सेशन में हम HTML का एक और टॉपिक कवर करेंगे, जिसमें हम कुछ और ऐसे input टैग को देखेंगे जिन्हें हम forms के साथ में यूज कर सकते हैं। इससे पहले वाले सेशन में भी हमने तीन तरह के input टैग के सिनेरियोज कवर किए थे, थ्री टाइप्स के जो टाइप होते हैं, है ना, input टैग में वो यूज किए थे। अब ये जो सेशन है उसी के कंटिन्यूशन में रहेगा, और जैसा कि हम इस पूरी सीरीज में अपने forms टैग वाले या फॉर्म कॉन्सेप्ट को समझ रहे हैं, तो पूरा स्टेप बाय स्टेप मूव करेंगे, कैसे फॉर्म वर्क करता है, क्या रिक्वायरमेंट होती है, ये सारी चीज़ें हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो सेशन स्टार्ट करने से पहले जस्ट एक रिकमेंडेशन है मेरे एंड से कि अगर अभी तक आप लोगों ने प्रीवियसली रिलीज सेशंस नहीं देखे हैं तो आप पहले उनको देख सकते हो। क्यों? अगर आप उनको देखोगे तो आपको टॉपिक और भी ज़्यादा इजीली क्लियर हो जाएगा, क्योंकि सारे जो सेशंस हैं एक प्रॉपर सीक्वेंस में, एक प्रॉपर सिंक में। तो आप कह सकते हो कि कहीं ना कहीं अगर हम जब सेशन जो एक दूसरे से कनेक्टेड है उनको सिक्वेंशियली फॉलो करेंगे तो आपको टॉपिक और भी ज़्यादा इजीली क्लियर होगा। ठीक है, तो देखते हैं कि कैसे ये चीज़ वर्क कर रही है। बट उससे पहले मैं आपको कोड दिखा देता हूँ। देखो, अभी के लिए एट प्रेजेंट मैंने सिर्फ एक सिंपल सा ये HTML का टैग डाला हुआ है, जिस पे हमने लिखा हुआ है हेडिंग टैग हमने डाला हुआ है HTML by Tech Sharmit। इसको करते हैं सेव, वेब ब्राउजर को रिफ्रेश। तो जैसे ही मैं यहाँ पे वेब ब्राउजर को रिफ्रेश करता हूँ तो कुछ इस तरह से आपको दिख रहा है HTML by Tech Sharmit। ठीक है, अभी तक हमने इसके अलावा और कुछ भी इस पे अप्लाई नहीं किया है। ठीक है, तो ये बिल्कुल स्क्रैच से अपन स्टार्ट करने वाले हैं। अब करते हैं अपना पहला हेडिंग का एंटर। तो यहाँ पे आप लिखो एच टू, एच टू, और इधर मैं लिखता हूँ input tag with HTML forms। ठीक है, ये अपना टाइटल हो गया। तो इसको सेव करके रिफ्रेश करते हैं, तो बस आपको आउटपुट स्क्रीन पे दिखाने के लिए कि क्या हमारा टॉपिक है, ये मैंने डाल दिया। अब हमने लास्ट सेशन में कौन से कौन से टाइप के input टैग डिफाइन किए थे। एक तो हमने किया था टेक्स्ट, एक हमने किया था ईमेल, और एक हमने किया था पासवर्ड। बट ऐसी और भी चीज़ें हो सकती है जिसे हम यूज़ करने वाले हैं अपने प्रोग्राम में, राइट। तो जैसे अगर मैं आपको वेब ब्राउज़र की बात करूं तो सपोज आपको किसी यूज़र ने कहा है या आपको आपके क्लाइंट ने कहा है कि ऐसी वेबसाइट बनानी है जहां पे हमें कुछ नंबर्स एक्सेप्ट करने हैं, ठीक है, URL एक्सेप्ट करना है और URL नंबर और telephone नंबर एक्सेप्ट करना है। ठीक है, ऑल्दो आजकल telephone जो है वो कन्वर्ट मतलब मोबाइल नंबर्स हो गए, बट एक हमारे पास टाइप रहता है telephone, वो भी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे यूज होता है, एटलीस्ट हमें पता होना चाहिए, है ना। ठीक है, तो ये तीन अपनी रिक्वायरमेंट है। अब इसे अचीव करने के लिए हमें पता है कि सबसे पहले तो एक फॉर्म बनाना पड़ेगा।
है ना। फॉर्म हम बनाएँगे क्योंकि अभी फॉर्म के ही पर्सपेक्टिव में हम देख रहे हैं कि कैसे ये input टैग वर्क करता है। ऑल्दो आप input टैग अलग से भी यूज़ कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि आपको हमेशा फॉर्म बनाना पड़े, बट फॉर्म के ही रिस्पेक्ट में हम इसको समझ रहे हैं तो और भी ईजी वे में एक्सप्लेन करने के लिए फॉर्म के साथ ही देखते हैं कि कैसे ये डिज़ाइन होता है। ठीक है, तो जैसा कि रिक्वायरमेंट थी, सबसे पहले अपन फॉर्म टैग बनाएँगे। फॉर्म टैग मैंने लिखा, एंटर किया, तो अब ये जो वाला अपना, अब ये वाला जो ब्लॉक आया, इस ब्लॉक के अंदर आप जो भी चीज़ लिखोगे वो एज ए फॉर्म ही कंसिडर होगा। ठीक है, अब फॉर्म टैग के अंदर आप स्पेस दोगे, सबसे पहले स्पेसिफाई करोगे एक्शन, और एक्शन में हम डाल देते हैं उस प्रोग्राम का नेम जो भी प्रोग्राम हमें यहाँ से रीडायरेक्ट करवाना है। तो कोई भी आप प्रोग्राम ले सकते हो, जो भी आपको, फॉर एग्जांपल मैंने ये वाला प्रोग्राम ले लिया T S P G M ten, है ना। तो अब ये क्या करेगा, जैसे ही मैं सबमिट बटन पे क्लिक करूँगा, अपन एक बटन बनाएँगे, उस पर अपन जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये मेरे को इस वाले पेज पे मूव कर देगा विद डेटा। तो जो भी इनपुट हम ले रहे हैं यूजर से input टैग के थ्रू, वो सारा मूव हो जाएगा इस पेज पे। ठीक है, फिर बाद में फर्दर बैकएंड टीम उसको यूज करती है, उससे डेटा एक्सट्रैक्ट करती है, वो सारी चीज़ें एडवांस लेवल पे वो अपन डिस्कस करेंगे, बट अभी नहीं, अभी बस अपन बेसिक देख रहे हैं कि कैसे एक फॉर्म, प्रॉपर फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, तो इस फॉर्म में अपन ने स्पेसिफाई कर दिया action T S P G M ten हमने डाल दिया, जो है इसका रेंडरिंग लिंक जहाँ पे ये रेंडर करेगा। अब हम एक काम करते हैं, एक हेडिंग डालते हैं, है ना। ऑल्दो आप और भी वे से टेक्स्ट डाल सकते हो, बट मैं अभी के लिए हेडिंग डाल रहा हूँ। ठीक है, हेडिंग में मैं लिखता हूँ एंटर एज। ठीक है, अब देखो हमने इससे पहले टेक्स्ट देखा था, ऑल्दो आप टेक्स्ट में भी एज को एक्सेप्ट करते हो वो कोई ऐसा इश्यू नहीं देगा, क्योंकि वो एज ए कंसिडर स्ट्रिंग ही कर लेगा उसको। अगर फॉर एग्जांपल मैं एज 21 पास करता हूँ, बट कई बार क्या होता है बैकएंड टीम हमारे को रिक्वायरमेंट देती है कि हमें एक्सेप्ट ही इनपुट करना है, वो नंबर होना चाहिए, टेक्स्ट होना ही नहीं चाहिए। या आप ऐसा कह सकते हो कुछ ऐसे इस तरह का वैलिडेशन है जिसमें टेक्स्ट अपने को चाहिए ही नहीं। तो उस केस में हम क्या करेंगे एज को एक्सेप्ट करने के लिए, देखो सिंपल है, उसके लिए आपको पहले एक input टैग ऐड करना है, यहाँ लिखते हैं इनपुट, इसको क्लोज करना है, यहाँ पे इसको सेव करना है। अब इस input टैग में हम डालेंगे टाइप, है ना, टाइप में अपन डाल देते हैं यहाँ पे नंबर, ठीक है, और फिर इसके नेम में डाल देते हैं अपन यूजर एज। ठीक है, इसको करो सेव, वेब ब्राउजर को रिफ्रेश, तो आपको दिखेगा कि एक एंटर एज करके टेक्स्ट आ गया। ये मैं बस आपको टेक्स्ट दिखा रहा हूँ इसलिए मैंने ऐसे डाला, और एक एज के लिए हमारे पास नंबर का फील्ड आ गया। अब आप यहाँ देखोगे तो ये आइकन से आपको पता चल रहा है नंबर फील्ड है, ऑटो इंक्रीमेंटर और ऑटो डिक्रीमेंटर। तो वन बाय वन इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट होता है ये, क्योंकि नंबर की बात चल रही है। ऑल्दो एज माइनस में नहीं रहेगी ऑब्वियसली, बट फिर भी अगर आपके पास और भी कोई न्यूमेरिक वैल्यूज आपको एक्सेप्ट करने हैं तो वो यहाँ से आप कर सकते हो। तो एक काम करता हूँ, पहले एक सबमिट बटन ऐड कर लेते हैं अपन यहाँ पे। तो यहाँ पे लिखेंगे बटन, ठीक है, बटन आ गया और यहाँ आ गया क्लिक टू सबमिट, ठीक है, ये अपन लिख दिया। और यहाँ पे अपन इसके टाइप भी डालेंगे बटन का, तो यहाँ पे लिखते हैं टाइप बटन सबमिट, ठीक है। अब इसको करते हैं सेव, वेब ब्राउजर को रिफ्रेश, तो अभी अपने को कुछ इस तरह से दिख रहा है, एंटर एज और क्लिक टू सबमिट, ठीक है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैंने एज में मेंशन किया 21 और यहाँ पे मैंने बटन पे क्लिक किया, ठीक है। तो अभी जैसे ही मैंने बटन पे क्लिक किया तो अपने को ये कुछ पेज दिख रहा है जो अपने पहले एक बार बनाया था, तो वहाँ पे वो रिडायरेक्ट हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि यहाँ पे हमने एक्शन में T S P G M ten mention किया था, तो ऑन ए क्लिक वो यहाँ पे डायरेक्टली आ गया। और आप अगर URL देखोगे ना तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि user age equal to twenty one भी आ रहा है, मतलब वो डेटा के साथ में यहाँ पे मूव कर गया, ठीक है। तो इस तरह से अभी डिक्रीमेंट वाला तो एज में ऑब्वियसली वर्क नहीं करेगा, आपको पता है, बट और भी ऐसी न्यूमेरिक वैल्यूज हो सकती है जो आपको यूज़ करनी है, तो इसलिए बस ये एक इंडिकेशन दिखाता है कि हाँ न्यूमेरिक वैल्यू हम यहाँ से एक्सेप्ट कर रहे हैं, तो ये यहाँ पे अपने को बेनिफिट करेगा, ठीक है। अब नेक्स्ट हम जो डिस्कस कर रहे थे वो था टेल, टेल टाइप। टेल क्या होता है वो देखते हैं। देखो टी एल करके एक टाइप होता है, तो उसके लिए अपन पहले लिखते हैं एच फोर, यहाँ पे अपन लिखेंगे enter mobile number for example, ठीक है, मोबाइल नंबर ये अपने यहाँ पे डाल दिया। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, एक इनपुट फील्ड बनाएंगे, तो input tag, input tag के अंदर हम लिखेंगे टाइप, और टाइप में अपन यहाँ पे देते हैं टी ई एल, जो पहले telephone के लिए यूज होती थी टर्म, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे नेम, और नेम के साथ में अपन लिखेंगे यूजर टेल नंबर, ठीक है, telephone नंबर। यहाँ पे भी आप चाहो तो telephone कर सकते हो उसको, telephone नंबर, डिपेंड करता है आपकी रिक्वायरमेंट पे, बट अभी के लिए अपन इसको ऐसे रखते हैं। सेव करते हैं, वेब ब्राउजर को रिफ्रेश करते हैं, तो आपको दो फील्ड दिख रही है अभी। यहाँ पे मैंने डाला एज और telephone नंबर में हम डालते हैं वन टू थ्री और इसको करते हैं सबमिट। तो यहाँ पे ये आ गया एज के साथ और telephone नंबर के साथ। अब यहाँ पे क्या होता है, देखो कुछ ब्राउजर ऐसे होते हैं जो इसके लिए वैलिडेशन को सपोर्ट करते हैं, कुछ ऐसे भी होते हैं जो सपोर्ट नहीं करते। इवन अगर मैं यहाँ पर टेक्स्ट डाल के इसको क्लिक करता हूँ तो आप देख रहे हो ये टेक्स्ट भी लेके आ रहा है, मतलब यहाँ पे कोई वैलिडेशन हो ही नहीं रहा इससे रिलेटेड। बट फिर इसका बेनिफिट क्या है, देखो बेनिफिट ये है कि अगर आप इस तरह से एक टेल करके एक फील्ड बनाते हो और कभी आप उस वेबसाइट को, जिस भी वेबसाइट को अपने डिज़ाइन किया मोबाइल से एक्सेस करते हो, तो वो क्या करता है, मोबाइल की स्क्रीन पे ना ऑटोमेटिकली वो नंबर वाला डायल पैड ओपन कर देता है। मतलब वो समझ जाता है कि इस फील्ड में न्यूमेरिक वैल्यूज ही हमें एक्सेप्ट करनी है क्योंकि हमने टी ई एल टाइप यूज़ किया हुआ है, है ना। तो उस टाइम पे ये अपने को बेनिफिट करेगा कि हाँ अगर मोबाइल के, ऑल्दो हर न्यूमेरिक फील्ड के लिए वो वही करता है। आपने देखा होगा कभी मोबाइल पे आप वेबसाइट ओपन करते हो तो कोई भी फील्ड पे क्लिक करते हो तो वो उसके डेटा के अकॉर्डिंग आपको पैनल दिखाता है। अगर इसे न्यूमेरिक वैल्यू एक्सेप्ट करनी है तो न्यूमेरिक वाला बोर्ड दिखाएगा, और कैरेक्टर्स एक्सेप्ट करने तो कैरेक्टर का, है ना। तो इसलिए हम इसको यूज़ करते हैं। क्लियर?
फाइन, बट कुछ वेब ब्राउज़र ऐसे भी हैं जो यहाँ पे भी वैलिडेशन आपको दिखा देते हैं कि ये telephone नंबर नहीं है, आप करेक्ट डालो, जैसे अपन ने ईमेल के केस में देखा था, बट यहाँ पे ये शो नहीं हो रहा है ऐसा, ठीक है। बट आप प्रैक्टिस कर सकते हो, आप जब मोबाइल पे भी उसको एक्सेस करोगे ट्राई करने का तो वो आपको शो होगा जब अपन वेबसाइट लाइव करेंगे तब। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है हमारे पास एक और टाइप जो है एंटर URL, ठीक है। तो यहाँ पे URL एक्सेप्ट करने के लिए input टैग लेंगे फिर से, और input टैग के अंदर स्पेसिफाई करेंगे टाइप URL, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट होता है बहुत, नेम डाल देते हैं यूज़र। ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है कि आपको हर बार यूज़र लिखना है, वो तो मैं जस्ट ऐसे ही लिख रहा हूँ, आप कुछ भी आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ स्पेसिफाई कर सकते हो यूज़र URL। करो इसको सेव, वेब ब्राउज़र को रिफ्रेश, तो ये आ गया अपने पास डेटा। अब जैसे यहाँ पर डाला अपन ने 21, telephone में फॉर एग्जांपल 1 2 3 4 5 6 7 8 9 है ना, यहाँ पर 9 और एक 0 भी दे, यहाँ पे भी 9 दे देते हैं, ठीक है। ये अपन ने कुछ ऐसा डाल दिया। अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, URL। अच्छा, मैं URL में अगर खाली ABC लिख के एंटर करता हूँ तो क्या लेगा, देखो प्लीज एंटर ए URL, मतलब हमारे को एक प्रॉपर URL देना होगा यहाँ पे। तो फॉर एग्जांपल मैंने दिया W W W dot Google dot com, तो क्या ये सही है? देखो ये डाला, सबमिट किया तो ये फिर से यही दे रहा है, मतलब इसको HTTPS वगैरह नहीं मिल रहा अभी जो URL में होता है ना। तो यहाँ लिख देते हैं अपन H T T P S colon slash slash. अब मैं अगर यहाँ सबमिट करता हूँ तो ये मेरा डेटा मूव कर चुका है, है ना। URL में अगर आप देखोगे ऊपर जो अपना आ रहा है तो वहाँ पे यूज़र एज है, यूज़र telephone नंबर है और उसका URL भी यहाँ पे शो हो रहा है कि क्या URL हमने स्पेसिफाई किया था। डोंट गेट कंफ्यूज, ये उस URL पे मूव नहीं करेगा हमें जो हमने वहाँ स्पेसिफाई किया है, मूव तो ये एक्शन टैब में जो है उसी पे करेगा, बट हम यहाँ पे से यूजर का एक URL एक्सेप्ट कर रहे हैं जो maybe backend team further files में स्टोर कर सकती है या कुछ भी उसका रीजन हो सकता है, पर वो वहाँ पे रीडायरेक्ट नहीं कर रहा। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो इस सेशन में मेनली हमने क्या चीज़ देखा, मेनली हमने देखा कि कैसे input टैग में नंबर्स को एक्सेप्ट किया जा सकता है, telephone नंबर को एक्सेप्ट किया जा सकता है, उसका बेनिफिट क्या है, कौन-कौन से तरीके हमने यहाँ पे डिस्कस किए, जैसे कि कुछ वैलिडेशन यहाँ पे होते हैं वेब ब्राउजर पे, कुछ पे नहीं होते, मोबाइल में क्या बेनिफिट होता है जब अपन वेबसाइट लाइव करते हैं, तो ये अपन ने देखा। प्लस अपन ने देखा URL टैग कैसे, URL टाइप कैसे यूज़ किया जाता है, और लास्ट में हमने बटन तो यूज़ किया ही है अपने फॉर्म के लिए। तो आई होप ये सेशन क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट सेशन में बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching Tech Sharmit.